हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। जैसा कि हम सभी को पता है कि 5 मई को NEET के एग्जाम को कंडक्ट कराया गया था और जैसे ही इस NEET के एग्जाम को कंडक्ट कराया गया था वैसे ही भारत के अन्य राज्यों से ये बढ़ चढ़कर खबर आने शुरू हो गए थे कि इस एग्जाम के क्वेश्चन पेपर को पैसे के एवज में बेचे गए हैं। और आज के डेट में ये मामला इतना ज़्यादा बड़ा हो गया है कि अगर Education Ministry कोई ऐसा काम नहीं करेंगे जिससे ये लगे कि वो लोग काफ़ी कंसर्न है, तो कहीं ना कहीं जो NDA coalition है इनका इमेज काफ़ी खराब होगा, जिसके चलते ये माना जा सकता है कि इनका जो पॉलिटिकल इमेज है वो भी काफ़ी खराब होगा। तो इन्हीं सब चीज़ों को देखते हुए Education Ministry या कह ले गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक नियम को इनैक्ट करते हैं जिसके तहत अगर कोई ग्रुप किसी भी तरीके का क्वेश्चन पेपर लीक करता है तो उनके ऊपर कुछ फाइन और कुछ जेल की प्रावधान भी है। क्या है ये पूरा मामला, इसको हम समझते हैं। लेकिन उससे पहले कुछ बहुत ही बेसिक सवाल जो मेरे दिमाग में आया और I am sure कि ये कहीं ना कहीं हर उस पढ़े लिखे लोगों के दिमाग में आता होगा कि क्या सिर्फ नियम बनाने से ही देश में करप्शन या किसी भी तरीके से जो गलत काम होता है उसको रोका जा सकता है। अगर NTA इतने बड़े पैमाने पे एग्जाम करवा रहा तो ये कहीं ना कहीं जो हमारे सेंट्रल एजेंसीज होते हैं उनकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो देखें कि किस तरीके से NTA question paper को या अपने पूरे एग्जाम को करवाते हैं। अगर ये मामला इतना बड़ा नहीं होता तो क्या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया या खास करके Education Ministry इतना प्रॉम्प्ट एक्शन लेते हैं? इसी बीच हमारे पीएम मोदी नालंदा यूनिवर्सिटी का इनॉग्रेशन करते हैं जहां पे बढ़ चढ़कर बातों को रखा जाता है। क्या सिर्फ यूनिवर्सिटी बनने से भारत में एजुकेशन स्प्रेड हो जाएगा? फिलहाल जो कंडीशन है भारत में यूनिवर्सिटीज का या सरकारी इंस्टीट्यूशंस का, खास करके जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है, ये किसी से छुपी हुई नहीं है। जो प्रोफेसर्स के रिक्रूटमेंट होते हैं वो टाइम पे नहीं होते हैं, या ऑलरेडी जो यूनिवर्सिटीज बने हुए हैं वहां पे एग्जाम टाइम पे नहीं होते हैं। तो फिर वही सवाल है कि क्या सिर्फ नियम बनाने से किसी चीज को रोका जा सकता है कि ये कहीं ना कहीं सरकार की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो एजुकेशन में, रिसर्च एंड डेवलपमेंट में पर्याप्त पैसे खर्च करे और समय दर समय उसे बहुत ही स्ट्रॉन्ग तरीके से मॉनिटर करे कि जो फंड एलोकेट किए जा रहे हैं वो सही डायरेक्शन में जा रहे हैं या नहीं। इसी बीच क्योंकि प्रोटेस्ट इतना ज़्यादा बढ़ गया और कहीं ना कहीं जो अपोजिशन पार्टीज हैं वो भी सरकार से सवाल पूछ रहे हैं, तो ऐसा लग रहा है कि सरकार भी काफ़ी दबाव में है, क्योंकि जो प्रेजेंट रूलिंग गवर्नमेंट है इनके पास बहुत ही ज़्यादा पर्याप्त नंबर ऑफ एमपीज नहीं है। तो कहीं ना कहीं ये भी काफ़ी कंसर्न है कि कहीं ऐसा ना हो कि अगर इनका इमेज काफ़ी ख़राब हो जाए तो उससे इनकी सत्ता चली जाए। इन्हीं सब चीज़ों को देखते हुए लगभग 3 से 4 एग्जाम्स जो NTA ने कंडक्ट करवाया था सभी को कैंसिल करवा दिया जाता है। लेकिन सबसे अजीब बात अभी भी ये है कि जिस तरीके से धर्मेंद्र प्रधान जी को ये मानना चाहिए था कि इन सब एग्जाम में कहीं ना कहीं बहुत ही बड़े पैमाने पे धांधली हुआ है, या जिस तरीके से खुल के इनको इस पे बात करना चाहिए था वो अभी भी बात करने से बच रहे हैं। और सबसे बड़ी बात है कि जो हमारे पीएम मोदी हैं, इनको भी इन सब चीज़ों के ऊपर एड्रेस करना चाहिए था, ना कि सिर्फ यूनिवर्सिटीज़ के इनॉग्रेशन में उनको पार्टिसिपेट करना चाहिए था। इसी साल के फरवरी के महीने में एक नियम को बनाया जाता है, जिस नियम का नाम रहता है Prevention of Unfair Means, जिस नियम को बीते रोज यानी कि 21 जून को इनैक्ट कर दिया जाता है, जहां पे अगर किसी भी तरीके से एग्जाम में धांधली किया जाता है तो उसको रोकथाम किया जाए और उसके ऊपर कुछ फाइन और जेल की प्रोविजन भी रखी गई है। अगर किसी भी तरीके से इस नियम के तहत अगर कोई चीटिंग करता है या चीटिंग करते हुए पकड़ा जाता है तो उसे कुछ 3 साल से लेके 5 साल तक का उसे जेल मिलेगा। और अगर वहीं पे कोई ऑर्गेनाइज्ड क्राइम करता है, कहने का मतलब है कि कोई एक संगठन बना के क्वेश्चन पेपर लीक करता है, तो उसके बारे में कहा गया है कि लगभग कुछ 5 से लेकर 10 साल तक का उनको जेल मिलेगा और जो फाइन उनको पे करना पड़ेगा वो कुछ 1 करोड़ के आसपास रहने वाला है। इसमें वैसे सारे लोग शामिल हो जाते हैं, जैसे कि जो एग्जामिनेशन सेंटर में जो लोग रहते हैं, यानी कि अथॉरिटी रहता है, सर्विस प्रोवाइडर जो क्वेश्चन पेपर को पब्लिश करता है या प्रिंट करता है, या और भी किसी तरीके का कोई भी इंस्टीट्यूशन जिनका रोल रहता है एग्जाम को करवाने में, ये नियम उन सभी के ऊपर लागू है। इसी बीच अगर किसी भी तरीके से कोई इंस्टीट्यूशन क्वेश्चन पेपर लीक में उनका प्रूफ सामने आता है तो उनके जो प्रॉपर्टी होंगे उसको भी अटैच कर लिया जाएगा और जो भी एग्जामिनेशन का कॉस्ट होगा वो भी उनसे कोशिश किया जाएगा रिकवर करने का। तो कहने का मतलब है कि ये सब नियम को अगर आप कागजों में पढ़ेंगे तो काफी अच्छा लगेगा पढ़ के, लेकिन फिर सवाल वही हो जाता है कि अगर NEET question paper scam public domain में नहीं आता और जिस तरीके से प्रोटेस्ट किए जा रहे हैं, अगर इस तरीके से प्रोटेस्ट नहीं होते तो क्या तब भी सरकार इस, इसी तरीके से नियम कानून को लाते और प्रॉम्प्ट एक्शन लेते हैं? क्योंकि अगर NTA इतने सालों से एग्जाम करवा रहा तो कहीं ना कहीं ये Education Ministry की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो किसी भी तरीके से जांच करे और ये पता करे कि जो एग्जाम करवाया जा रहा वो सच में सारे नियम कानून को फॉलो किया जा रहा या नहीं। अब क्योंकि बैक टू बैक 3 से 4 एग्जाम जिसको NTA ने कंडक्ट करवाया था उन सभी एग्जाम्स को रद्द कर दिया जाता है। सवाल ये होता है कि जो कॉस्ट इन्वॉल्व होते हैं किसी भी कैंडिडेट को ट्रैवल करने के लिए या एग्जाम प्रिपरेशन के लिए, उस कॉस्ट के बारे में कभी बात नहीं किया जाता है। आप किसी भी राज्य के जो एग्जामिनेशन होते हैं अगर आप उसको देखेंगे या किसी भी तरीके से आप जो Central Government की जो रिक्रूटमेंट होता है अगर आप उस प्रोसेस को फॉलो करेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि लगभग 1 करोड़ से भी अधिक जो सीट्स है वो खाली है, उसके बावजूद गवर्नमेंट उन सब पोस्ट को रिक्रूट नहीं करते हैं। तो कहीं ना कहीं अगर आप सवाल नहीं पूछेंगे सरकार से तो जो प्रेशर है वो बिल्टअप नहीं होता है। और आप जितनी मर्जी उतनी यूनिवर्सिटीज़ का इनॉग्रेशन करते रह जाएं, जितनी मर्जी आप इतिहास की बात बोलते रह जाएं कि भारत एक बहुत ही सुनहरा देश था जहां पे अलग-अलग देशों से लोग आके पढ़ते थे, इन सब बातों का कोई वैल्यू नहीं रह जाता है। आप उन देशों को देखिए जिनका आज के डेट में ग्लोबल प्रेजेंस बढ़ा है, तो मालूम पड़ेगा कि वो रिसर्च एंड डेवलपमेंट में खूब सारे पैसे इन्वेस्ट करते हैं और उसे बहुत ही सिस्टमैटिक तरीके से मॉनिटर भी करते हैं। बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट्स भी हैं जिनके पास क्वेश्चन पेपर आ गए थे, उसके बावजूद भी वो 720 में कुछ 180 190 नंबर लेके आते हैं। तो ये बताता है कि अगर वो लोग डॉक्टर बन भी जाएंगे तो उनकी जो क्वालिटी रहेगी वो कितनी बेकार रहेगी। तो अगर उनकी क्वालिटी बेकार रहेगी तो कहीं ना कहीं जो उसका हर्जाना है वो इंडिया एज एन कंट्री को भरना पड़ेगा। तो इन अ वे ये जो नियम को इंट्रोड्यूस किया गया है या इनैक्ट किया गया है ये पढ़ने में काफ़ी अच्छा लगता है, लेकिन अगर किसी भी नियम को आप बनाएं या किसी भी योजना को अगर आप बनाते हैं, उसे बनाने से कहीं ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि उसे आप ग्राउंड पे इनैक्ट किस तरीके से करते हैं। अगर उस चीज़ का एनफोर्समेंट अच्छे से नहीं होता है तो आप जितने मर्जी उतने नियम कानून बनाएं, उसका कोई इंपॉर्टेंस नहीं रह जाता है। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Good bye.